हेलो नमस्कार, कैसा है मेरा यूट्यूब परिवार। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Recovery Agent के बारे में। मेरे बहुत सारे कमेंट्स आते थे, बहुत सारे लोग मुझसे पूछते थे कि सर Recovery Agent बहुत ज़्यादा परेशान करता है, Recovery Agent से जो उनका बात करने का तरीका होता है, आखिर Recovery Agent को इतना अधिकार देता कौन है? मेरा सबसे पहला सवाल है कि आखिर Recovery Agent को इतना अधिकार देता कौन है कि Recovery Agent को इतना अधिकार मिला हुआ है कि एक कस्टमर से जाके वो गाली गलौज करता है, उनको धमकी देता है, उन पे लीगल एक्शन करने की बात करता है। तो आखिर ये Recovery Agent है कौन और इस पे सिकंजा कैसे कसा जाए? तो मैं साकेत Heatme05 जो मेरा यूट्यूब चैनल है उसके माध्यम से आज का वीडियो को आप जितना चाहो उतना शेयर करो, क्योंकि इसके बाद इस वीडियो को जो भी Recovery Agent देख रहा है, मैं आपको बता रहा हूं उसको तो आग लग गया होगा। मैं आज बताऊंगा Recovery Agent का एक एक चीज़ के बारे में बताऊंगा कि उनके एक्चुअल पावर्स होते क्या हैं और वो एक्चुअली दिखाते क्या हैं। और इस बात के लिए तो बिल्कुल कंफर्म रहिए कि आज के वीडियो के बाद शायद कोई भी Recovery Agent से डरे नहीं। और इस वीडियो के बाद शायद बहुत सारे Recovery Agent का कमेंट्स भी आए कि गलत कर रहे हो भाई। चलिए, तो आप एक प्रताड़ित कस्टमर हो जो इसको Recovery Agent बहुत ज़्यादा परेशान करता है, वीडियो को देखिए। देखिए, Recovery Agent कौन होता है? जो 10 से लेके बीस हज़ार कमाने वाला सबसे नीचे ग्रेड का स्टाफ होता है, जो कि एक हायर एंड फायर कंडीशन पे बैंक में, एनबीएफसी कंपनी में, एजेंसीज में उनको रखा जाता है। इनका काम क्या होता है पहले समझिए। इनकी शुरुआत हम बताते हैं बेसिक सुबह सुबह से। सुबह में जब ये अपने ऑफिस जाते हैं तो इनका जो मैनेजर होता है सबसे पहले इनको बैठाता है। एक गोल सा चेयर होता है जहाँ पे बहुत सारे Recovery Agent होते हैं, उनको एक स्लिप दिया जाता है कि देखो आज तुम कितना रिकवरी करके लाओगे और कितनों का फीडबैक लेके आओगे। उनको दो काम दिया जाता है कि आज पैसे लेके आओ, नहीं तो टाइम लेके आओ कि उस कस्टमर ने क्या बोला। अब जिनका पैसा पहले डेज में बहुत अच्छे से रिकवर हो रहा है उसको तो कुछ परेशानी नहीं होता, पर जिसका नहीं होता है मैनेजर उसके माँ बाप किसी को नहीं छोड़ता। गाली देने का तो लेवल आप सोच नहीं सकते उसको कितना गाली मिलता है। अब एक लड़का जिसको इतना गाली मिल रहा है वो जॉब नहीं छोड़ रहा है, क्यों? क्योंकि उसकी फाइनेंशियल कंडीशन आप समझिए कि क्या फाइनेंशियल कंडीशन होगी उसकी। अब उसके बाद उसको इतना डर लग रहा है क्योंकि मैनेजर वो नहीं रिकवर कर पे आएगा तो मैनेजर उसकी फिर से उसी तरह से बजाएगा। अब वो पूरे एटीट्यूड में जाता है कस्टमर से पास, बोलता है कि आप पैसे नहीं दोगे तो हम Recovery Agent हैं, हम आप पे केस कर देंगे, हम यहीं पे बैठे रहेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। समझिए कि वो जो बोल रहा है उसकी औकात कुछ भी नहीं।
मैं बहुत थोड़ा सा रैश लैंग्वेज में बोल रहा हूँ क्योंकि Recovery Agent जिस तरह से कस्टमर को प्रताड़ित करते हैं, मेरा इस तरह से बोलना ज़रूरी है। एक दो कौड़ी का स्टाफ जो आपके घर पे आके एक जेन्युइन पर्सन को, जिसका एक मार्केट में रेपुटेशन है, एक इज्जत है, उसको बेइज्जत करता है। क्यों? क्योंकि कस्टमर को पता नहीं होता। अगर कोई भी Recovery Agent अगर आपके घर पे आके आपसे बदतमीजी करे तो वो जिस लैंग्वेज में बात कर रहा है उस लैंग्वेज में बात कीजिए, क्योंकि अगर आप उस Recovery Agent को उसी लैंग्वेज में बात करते हो तो उसकी गारंटी बैंक भी नहीं लेता, क्योंकि बैंक के गाइडलाइंस में ये स्पष्ट लिखा हुआ है कि Recovery Agent को इन्फॉर्म करके जाना है, Recovery Agent को उनसे टाइम लेके जाना है, Recovery Agent को रिक्वेस्ट करना है। पर कोई भी Recovery Agent जब आपके घर पहुंच जा रहा है, आपको गाली गलौज कर रहा है, आपको बोल रहा है मारेंगे, तो उसको पहले बांधिए घर में और पूरे फुर्सत से पीटिए। क्यों? अगर वो कंप्लेन भी करने जाएगा तो वहाँ पे बैंक सबसे पहले ये पूछेगा उससे कि अच्छा, जब तुम उनके घर पे गए थे तो उनको आपने कोई मेल किया था या नहीं किया था। वो मेल कभी जीवन में नहीं शो कर पाएगा। जब उन्होंने मेल नहीं किया था तो आपके मैनेजर ने बोला होगा, तो मैनेजर का वो कंफर्मेशन लेटर बताइए, मैनेजर ने मेल किया होगा, वो मैनेजर ने भी मेल नहीं किया होगा, तो कभी आप नहीं फंसोगे। अगर ये बात सभी लोग समझ गए तो किसी भी, कोई भी Recovery Agent का इतना हिम्मत नहीं कि किसी के घर पे पहुंच जाए, सुबह पहुंच जाए, रात को पहुंच जाए। और RBI ने कई बार कहा है कि Recovery Agent को लगाम लगाना बहुत ज़रूरी है। वो एक ऐसे चीज़ है जो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पैसे को लाते हैं, इन्फॉर्म करते हैं कस्टमर को कि हम आने वाले हैं और आपको पैसे देने हैं। अगर कोई भी Recovery Agent अगर आपको प्रताड़ित कर रहा है तो आपको उसी लिहाज में बात करना है जिस लिहाज में वो बात कर रहा है। अगर आपके मन में अगर डर है तो इस डर को पूरी तरह से निकाल दो। Recovery Agent का कोई भी ऐसा हैसियत ही नहीं है कि वो आपको कुछ भी बिगाड़ सके। अब एक सब बड़ा सवाल कि चलिए Recovery Agent से तो हम लोग इस तरह से डील कर लेंगे, पर एक लीगल प्रोसीजर क्या है? देखिए, कानून ये बोलता है कि अगर आप ईएमआई नहीं दे पाते हो तो आपको ये बोलने का अधिकार है कि आप एक जेन्युइन कस्टमर हो, आप ईएमआई नहीं पे कर पा रहे हो। पर उस Recovery Agent का भी काम है रिकवरी करना, पैसे लाना। अगर वो पैसे लेके नहीं जाएगा तो उसको सैलरी नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले अगर वो आपसे पैसे मांग रहा है, आके जेन्युइनली पैसे मांग रहा है, विथ रिस्पेक्ट मांग रहा है, सर आपको टाइम लेके आ रहा है, मांग रहा है, तो आप सबसे पहले उसको डेट दो। होगा तो देंगे वाला जब आप बोलते हो ना, तो कहीं ना कहीं उसको एक रिपोर्ट सबमिट करना होता है। आप एक डेट बता दो, भले उस डेट पे ना दो, आप उसको डेट बता दो, क्योंकि वो क्या करता है, जब वो डेट लिख लेता है ना तो उसको सबमिट कर पाता है। पैसे नहीं दोगे तो डेट दे दो कम से कम। अगर उसके बाद भी अगर Recovery Agent आपसे बदतमीजी कर रहा है, आपसे बोल रहा है कि नहीं आपको पैसे देने ही पड़ेंगे, तो सबसे पहले उनको बोलिए कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ आप फॉलो कीजिए, उसमें जो भी कानूनी प्रक्रिया होगी हम उसको फॉलो करेंगे। अगर हम गलत निकलते हैं, अगर कानूनी तरीके से अगर हम गलत निकलते हैं तो हम पे प्रोसीजर होगा, अदरवाइज आगे जो भी होगा देख लेंगे। तो कोई भी Recovery Agent जो होता है उसको पता ही नहीं होता, क्योंकि कोई भी एक Recovery Agent के जॉब के लिए ग्रेजुएट नहीं चाहिए। वो टेन इलेवन पास ट्वेल्व पास लड़का होता है जिसको ना कानून की जानकारी है ना बैंकिंग टर्म्स की जानकारी है। उसको एक चार्ट पेपर दे के बैल की तरह हाँक दिया जाता है, जाओ अब पैसे लेके आओ। और आज के डेट में तो मैं बहुत कंपनी को देख रहा हूँ कि वो Recovery Agent के लड़के नहीं, गुंडे हायर कर रहे हैं। अगर आपके घर पे अगर कोई भी Recovery Agent इस तरह से आता है और आपसे पैसे मांगता है और आपसे बदतमीजी करता है, तो हमेशा वीडियो एविडेंस का होना आपके पास ज़रूरी है। और उस वीडियो एविडेंस में अगर गाली गलौज या किसी भी तरह से हिंसा प्रदर्शित होता है तो आप सीधे तौर पे इसकी कानूनी शिकायत कर सकते हो और उस Recovery Agent को सीधे जेल हो जाएगा। अब बात करते हैं कि आप Recovery Agent से बात कर रहे हो, सिस्टम के साथ बात कर रहे हो कि आप पूरे तरीके से आओ, due process of law follow करो, तब हम आपसे बात करेंगे। और Recovery Agent बदतमीजी कर रहा है तो आपके पास अधिकार होने चाहिए ना कि आप उन पर शिकायत कर सको। तो सबसे पहले कोई भी Recovery Agent आता है तो उसका आप आईडी मांगिए। आईडी मांगने के साथ उनसे आप पूछिए कि किस बैंक से आप बिलोंग कर रहे हो। बैंक बताएगा कौन से एजेंसी से आए हो, क्योंकि उनके स्लिप पे सारा कुछ मेंशन होता है और उसमें उनका जो, जो कस्टमर आईडी होता है, जिस तरह से उनका एक जो जितने भी स्टाफ है, ग्राउंड स्टाफ है, उनके भी आईडीज होते हैं। आपने कभी भी अगर ऑफलाइन मोड में पैसे दिए होंगे तो देखिएगा जब वो आपको स्लिप काट के देते हैं तो एजेंसीज का नाम लिखते हैं, एजेंसी का मुहर होता है और वहाँ पे उस आईडी को मेंशन किया जाता है जो उस पर्टिकुलर Recovery Agent का होता है उस आईडी पे। और कभी भी किसी भी बैंक से जाके आपको ये अधिकार है, कभी तक मुझे नहीं लगता कि कोई भी कस्टमर आज तक जाके पूछा है। आपके जिस भी बैंक में लोन है आप उनसे पूछ सकते हो कि आपका जो रिकवरी के लिए है, जो आपने जिस एजेंसी को दिया, आप किस एजेंसी के थ्रू काम करते हो और आपका लोन मैनेजर कौन है। तो बैंक बहुत ईजिली बता देता है, लोन मैनेजर के बारे में बहुत ईजिली बता देता है। तो आप उस लोन मैनेजर का नाम पूछिए, उस रिकवरी एजेंसी का नाम पूछिए और उनके खिलाफ एक मेल तैयार कीजिए और चुपचाप उस बैंक को जाके पूछिए कि सर आपका हेल्पलाइन नंबर कहाँ है, अगर कोई शिकायत करनी हो तो कहाँ करें, उस हेल्पलाइन नंबर पर शिकायत कीजिए। अदरवाइज अगर आप वहाँ भी नहीं कर पा रहे हो तो चुपचाप आप जाके बैंकिंग लोकपाल, मेरे शब्दों को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, बैंकिंग लोकपाल, यहाँ पे शिकायत कीजिएगा, चौबीस घंटे में रिस्पॉन्ड किया जाएगा और तीस दिनों के अंदर बैंक की बोलती बंद। इसी तरह से कानूनी प्रक्रिया के बारे में और जानना चाहते हो तो व्हाट्सअप पे कर सकते हो, अपनी जानकारी दे सकते हो। पर्सनली मुझसे बात करना चाहते हो स्क्रीन पे नंबर है। जय हिंद, वंदे मातरम।